पिछली Diwali में बहुत खुश था क्योंकि राम जी ने मुझे अपने घर बुलाया था। मैंने अपनी आंखों से दीपोत्सव देखा था। अयोध्या जी में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था।
हमने 19 तारीख को मथुरा पुलिस में कंप्लेन दर्ज की थी और कल हम इन YouTubers के अगेंस्ट हमने केस भी दर्ज कर दिया है।
Diwali तो खुशियाँ मनाने और बांटने का नाम है, लेकिन इस Diwali इन ट्रोलर्स और YouTubers ने मेरी खुशियाँ छीन ली।
मुझे नहीं पता कि क्यों लोग ऐसे कर रहे हैं हमारे साथ, हालांकि बच्चे ने कुछ गलत नहीं किया है।
अरे आठ नौ साल के बच्चे से तो गलती हो ही सकती है ना।
वो सिर्फ भक्ति कर रहा है, वो तो अपना सिर्फ ध-, सनातन धर्म का प्रचार कर रहा है। अगर धर्म का प्रचार करने पर ये सज़ा मिलती है क्या?
मेरे कान्हा जी को मैं अपने छोटे भाई के रूप में समझता हूँ। उनके साथ बातें करना, मस्ती करना, आनंद करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। पिछली Diwali में बहुत खुश था क्योंकि राम जी ने मुझे अपने घर बुलाया था। मैंने अपनी आंखों से दीपोत्सव देखा था। अयोध्या जी में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना था और आप सबको भी दीपोत्सव दिखाया था। लेकिन Diwali तो खुशियाँ मनाने और बांटने का नाम है, लेकिन इस Diwali इन ट्रोलर्स और YouTubers ने मेरी खुशियाँ छीन ली। पर कोई बात नहीं, आप सबको Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं और इन सब YouTubers और ट्रोलर्स को भी हैप्पी Diwali। वीडियो दो हज़ार तेईस का है और वो कथा इंद्रेश महाराज जी के आवास पर हुई थी, जब मैं जगत गुरु Rambhadracharya महाराज जी के दर्शन करके राममय हो गया था और मेरे को मंच की गरिमा नहीं पता थी कि यहाँ पर चुप रहना है, साइलेंट रहना है, और मैंने राम जी के नाम का जयकारा लगा दिया था, जिससे मंच की गरिमा भंग हो गई थी। तब मैं आठ नौ साल का था। अरे आठ नौ साल के बच्चे से तो गलती हो ही सकती है ना। और तब जगत गुरु Rambhadracharya महाराज जी ने मुझे मंच से उतारने को कहा और मुझे डांटा भी, लेकिन ये किसी ने नहीं डाला कि जगत गुरु Rambhadracharya महाराज जी ने उसके बाद मुझे अपने रूम में भी बुलाया था। अरे बाल अवस्था में तो गलती हो ही सकती है ना। हनुमान जी भी लपक पड़े थे सूरज को खाने के लिए, बाल अवस्था। देखिए उन्होंने मुझे मूर्ख कहा। मेरे को तो बहुत गर्व है कि इतने बड़े महाराज जी ने मुझे मूर्ख के रूप में आशीर्वाद स्वरूप ही मैंने पाया। अरे महाराज जी की डांट में तो आशीर्वाद छिपा हुआ होता है, प्रेम छिपा हुआ होता है। महर्षि वरदराज जी को भी तो उनके गुरु ने मूर्ख कहा था। तो बाल अवस्था में तो गलती हो ही सकती है। तो मुझे पता चल गया कि मेरी बाल्टी खाली है और इसमें अभी बहुत कुछ अंदर जा सकता है।
हमने 19 तारीख को मथुरा पुलिस में कंप्लेन दर्ज की थी और कल हम इन YouTubers के अगेंस्ट हमने केस भी दर्ज कर दिया है।
कल हम कोर्ट गए थे और इन YouTubers के अगेंस्ट केस दर्ज हो गया। हमारे पास बहुत सारी धमकियाँ आ रही हैं। धमकियाँ हालांकि दो तीन दिनों से आ रही थी हमारे पास। ये धमकी आपने पूछा किस माध्यम से आ रही है, हमारे पास Instagram पे एक नंबर दे रखा है, हमने मेंशन कर रखा है, इसी नंबर पे हमारे पास व्हाट्सएप मैसेजेस आ रहे हैं और कॉल भी आ रही हैं। दो तीन दिनों से तो बहुत ज़्यादा कॉल थी, बहुत ज़्यादा हम परेशान हो गए थे। लेकिन कल जब हम कोर्ट से बाहर निकले, कोर्ट से बाहर आते ही I think साढ़े तीन पौने चार बजे के करीब हमारे पास व्हाट्सएप मैसेजेस आते हैं और मैसेजेस में हमें धमकाया जा रहा है कि आपको मार दिया जाएगा, आपको ये सब कुछ बहुत ही अपशब्द बोले जा रहे हैं, जो कि मैं नहीं, मुझे नहीं पता कि क्यों लोग ऐसे कर रहे हैं हमारे साथ। हालांकि बच्चे ने कुछ गलत नहीं किया है, वो सिर्फ भक्ति कर रहा है, वो तो अपना सिर्फ सनातन धर्म का प्रचार कर रहा है। अगर धर्म का प्रचार करने पर यह सज़ा मिलती है क्या? आप खुद बताइए, उसने गलत किया क्या है, क्यों उसे परेशान किया जा रहा है? जो भी YouTubers ने, उन्होंने सिर्फ कुछ पैसे कमाने के लिए, उनका क्या उद्देश्य है? उनका अभिनव से देखिए कोई पर्सनल बायस तो है नहीं, उनका उद्देश्य जो मुझे लगता है उनका क्या उद्देश्य है कि कुछ भी वीडियो बनाएंगे और उससे उन्हें व्यूज़ मिलेंगे और उनको पैसे मिलेंगे। अरे ऐसे पैसे कमा के वो क्या करेंगे? किसी को परेशान करके अगर आप पैसे कमा भी रहे हैं तो उससे आपको खुशी तो मिल ही नहीं सकती। आप अपनी वीडियोस बना रहे हैं और वीडियोस बना के आप अभिनव के लिए कुछ भी बोल रहे हैं, झूठे एलिगेशंस लगा रहे हैं, आपके वीडियोस चल रहे हैं व्यूज़ कमाने के लिए, आपको पैसे मिल रहे हैं, क्या उस पैसों से आपको खुशी मिलेगी? किसी की खुशियाँ छीन कर आप खुशी नहीं मना सकते। तो बस मैं यही कहूँगी कि जो हमें जो परेशान कर रहे हैं वो इस तरह से मत कीजिए, ताकि आप भी खुशी मनाइए और हमें भी खुशी मनाने दीजिए।
Subscribe to midday india. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.